Hey guys, मैं Dr Sharun and welcome to NEET Buddy. Diagram for the day, diagram 21.2, diagrammatic representation of impulse conduction through an axon at point A and point B. अब ये one of the most important diagrams है NCERT का, एंड प्लस ये कॉन्सेप्ट समझना भी ज़रूरी है कि कैसे हमारा नर्व कंडक्शन हो रहा है, क्योंकि इस कॉन्सेप्ट पे काफ़ी सारे कंसेप्चुअल क्वेश्चंस आए हैं पहले भी neet exam में। But before we start with the video guys, अगर आप लोग यहाँ पे नए हैं जाके हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ऑल्सो हमारे वीडियोस को जितने सारे हो सके उतने neet एस्पिरेंट्स के साथ शेयर कीजिएगा ताकि we can help maximum number of NEET aspirants, and plus जितने ज़्यादा व्यूअर्स हमारे पास आएंगे उतना ही ज़्यादा मैं मोटिवेट होने वाला हूँ आप लोग के लिए कुछ ना कुछ नया लाने के लिए। So let's get started guys. सबसे पहले ये डायग्राम समझने के लिए दो तीन चीज़ें आपके बैकग्राउंड ऑफ माइंड में होनी चाहिए। सबसे पहले ये कि जो हमारा नर्व है that is a polarised membrane. जो नर्व मेम्ब्रेन है वो पोलराइज्ड मेम्ब्रेन है। मतलब क्या है? मतलब there is a difference in charge. बाहर की तरफ हमारा यूजुअली पॉजिटिव चार्ज होता है और जो हमारा अंदर की तरफ होता है वो हमारा नेगेटिवली चार्ज होता है। ऐसा क्यों होता है मैं बिल्कुल समझाऊंगा अभी। सो बेसिकली होता क्या है कि अंदर की तरफ हमारे पास पोटेशियम आयन्स है, उसके साथ साथ हमारे पास नेगेटिवली चार्ज्ड प्रोटीन्स हैं। बाहर की तरफ क्या है हमारे पास? बाहर की तरफ हमारे पास सोडियम आयन है। ठीक है, ऑब्वियसली पोटेशियम अंदर की तरफ है, सोडियम बाहर की तरफ है। अब आप बोलोगे कि यहाँ पे प्लस वन चार्ज है, यहाँ पे प्लस वन चार्ज है, तो बैलेंस क्यों नहीं हो रहा? बैलेंस इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि बाहर सोडियम हमारा ज़्यादा होता है, बाहर प्लस चार्ज ज़्यादा होता है कंपेयर टू अंदर की तरफ। क्यों ज़्यादा होता है? आपको पता है there is one pump called as sodium potassium pump, correct? तो जो सोडियम पोटेशियम पंप है, नॉर्मली इसका काम क्या होता है? नॉर्मली इसका काम होता है three sodium out, two potassium in. This is the normal work of sodium potassium pump. मतलब तीन प्लस तीन प्लस बाहर निकालेगा फॉर दो प्लस अंदर लेके आएगा। मतलब ऑब्वियसली बाहर की तरफ ज़्यादा प्लस है कंपेयर टू अंदर की तरफ, और साथ ही साथ अंदर की तरफ we have negatively charge protein also जो कि इस प्लस को न्यूट्रलाइज कर रहे हैं। ठीक है, सो अंदर की तरफ will have negative charge and बाहर की तरफ will have positive charge. ठीक है, this is a normal polarised membrane. अभी इंपल्स नहीं आया, अभी कुछ नहीं हो रहा है इस मेम्ब्रेन में। This is a normal polarised membrane. तो अगर इतना आपको समझ गया हो तो अब क्या होगा कि बाहर से एक इम्पल्स आएगा। इम्पल्स का मतलब क्या है? इम्पल्स का मतलब एक सिग्नल है। ठीक है, बाहर से सिग्नल आएगा। ये सिग्नल कहाँ से हो सकता है? ये सिग्नल कहीं से भी हो सकता है, किसी रिसेप्टर से हो सकता है या किसी दूसरे न्यूरॉन से हो सकता है, अनदर न्यूरॉन।
ठीक है, अनदर न्यूरॉन न्यूरोट्रांसमीटर से आया हुआ सिग्नल भी हो सकता है। सो बेसिकली जब भी ये सिग्नल आएगा और हमारा नर्व का मेम्ब्रेन स्टिमुलेट होगा किसी एक पार्ट में, सपोज इस पार्ट को मान ले ए जहाँ पे ये स्टिमुलेट हो रहा है, तो जैसे ही ये पार्ट स्टिमुलेट होगा इस पार्ट का जो परमिएबिलिटी है वो रिवर्स हो जाएगा। परमिएबिलिटी रिवर्स होने का मतलब क्या है, बाहर सोडियम है अंदर पोटेशियम है। सडनली क्या होगा कि बाहर से सोडियम अंदर आने के लिए शुरू हो जाएगा and this happens for very small time, for micro seconds, बहुत बहुत छोटे टाइम के लिए ये होता है और बाहर से बहुत ज़्यादा सोडियम अंदर आ जाता है। अब जैसे जैसे सोडियम अंदर आएगा क्या होगा, सोडियम बाहर पॉजिटिव साइन दे रहा था लेकिन वो सोडियम अंदर आ गया, तो अब सोडियम बाहर जो पॉजिटिव दे रहा था अब वो अंदर पॉजिटिव देना शुरू कर देगा, तो अंदर की तरफ आपका पॉजिटिव हो जाएगा और क्योंकि बाहर का सोडियम अंदर आ गया तो बाहर की तरफ नेगेटिव हो जाएगा। ठीक है, ये उस पार्ट में हो जहाँ पे स्टिमुलस आया। अब यही है आपका A part of the diagram that I am going to show you in the diagram now. So this is the site A जहाँ पे स्टिमुलस आया है एंड सडनली सोडियम की कंडक्शन परमिएबिलिटी इंक्रीज हो गई है। तो जैसे ही सोडियम की परमिएबिलिटी इंक्रीज होगी सोडियम अंदर की तरफ चला गया, जैसे ही सोडियम अंदर की तरफ चला गया अंदर की तरफ प्लस हो गया। अब सोडियम बाहर प्लस दे रहा था लेकिन बाहर तो सोडियम बचा नहीं, तो वो हो गया माइनस, नेगेटिव हो गया वो, करेक्ट। ठीक है, अब क्या होगा, अब हमें पता है conduction of an impulse, conduction of a current happens from positive to negative. ठीक है, conduction of a current happens from positive to negative. तो हमारे पास ए में पॉजिटिव है और उसके आगे पूरा नेगेटिव है। अब पूरे में तो एक साथ कंडक्ट नहीं होगा, लेकिन जो पॉजिटिव पार्ट है वहाँ से नेगेटिव की तरफ जाएगा, बाहर पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ आएगा। तो एक तरीके से ये पूरा का पूरा सर्किट भी कंप्लीट हो गया और हमारा फ्लो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ हो गया। तो जैसे ही हमारा फ्लो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ होगा तो जो इम्पल्स ने परमिएबिलिटी सोडियम की इंक्रीज करी थी वो इम्पल्स अब आगे की तरफ मूव करेगा। जैसे ही इम्पल्स वो आगे की तरफ मूव करेगा उसके साथ साथ वो परमिएबिलिटी का चेंज भी आगे की तरफ मूव करेगा। मतलब ये कि अभी site A was suddenly permeable to sodium, अब क्या होगा, जैसे ही इम्पल्स आगे की तरफ मूव करेगा our site B will become permeable to sodium. अब site B permeable to sodium होगा तो सोडियम लगातार अंदर आने लगेगा, जल्दी जल्दी सोडियम अंदर आएगा तो अब साइट बी में अंदर की तरफ पॉजिटिव हो जाएगा एंड बाहर की तरफ नेगेटिव हो जाएगा जैसे ही वो इम्पल्स साइट बी में पहुंचेगा। अब क्या होगा, साइट ए में जो परमिएबिलिटी सोडियम की इंक्रीज हुई थी इट इज ट्रांजिएंट. ट्रांजिएंट मतलब परमानेंट नहीं है, it is short lived and temporary. तो जैसे ही वो करंट बी की तरफ मूव हो गया वापस साइट ए की परमिएबिलिटी रिवर्स हो जाएगी, मतलब तीन सोडियम बाहर दो पोटेशियम अंदर। जैसे ही वो परमिएबिलिटी रिवर्स होगी तो site A will again become अंदर से नेगेटिव बाहर से पॉजिटिव। एंड कंडक्शन ऐसे आगे की तरफ होगा, साइट बी से फिर साइट सी में जाएगा, साइट सी से साइट डी में, साइट डी से ई, ई से एफ, ऐसे कर करके टिल नर्व एंडिंग ये कंडक्शन होगा। ठीक है, वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड। बस आपको ये समझना है कि पोलराइज्ड मेम्ब्रेन होता क्या है, वो पोलराइजेशन हमने मेंटेन कैसे करी है। सोडियम को बाहर निकाल रहे हैं, पोटेशियम को अंदर लेके आ रहे हैं, लेकिन सेम नंबर पे नहीं ला रहे। तीन सोडियम बाहर निकाल रहे, दो पोटेशियम अंदर ला रहे। साइट ए में परमिएबिलिटी आ रही है इंपल्स आने पर साइट ए पे, क्यों? क्योंकि वहाँ पे सोडियम की परमिएबिलिटी चेंज हो रही है। तो पूरा खेल सोडियम के अंदर बाहर होने का है, सोडियम बाहर है या सोडियम अंदर है, उस हिसाब से आपका कंडक्शन हो रहा है। ठीक है, अगर सोडियम अंदर की तरफ है तो अंदर की तरफ पॉजिटिव आएगा। सोडियम अंदर की तरफ कब होगा? तब होगा जब आपकी परमिएबिलिटी इंक्रीज हुई है, उस साइट में कहीं से इम्पल्स आया है, या वो इम्पल्स किसी दूसरे साइट से हो सकता है, जैसे साइट बी में इम्पल्स साइट ए से आ रहा है, या फिर वो इम्पल्स हो सकता है कि आपको रिसेप्टर से आ रहा हो या किसी दूसरे न्यूरॉन से आ रहा है, जैसे साइट ए में आ रहा था जहाँ पे इनिशियल इम्पल्स आया है। ठीक है, सोडियम की परमिएबिलिटी के हिसाब से फिर साइट ए से कंडक्शन साइट बी की तरफ होगा एंड फर्दर ऐसे आगे आगे जाएगा till nerve ending. Nerve ending में क्या होगा, यही इंपल्स जो ट्रैवल कर रहा है that will cause release of release of neurotransmitter, ताकि ये कंडक्शन आगे की तरफ हो सके। अब ये रिलीज ऑफ न्यूरोट्रांसमीटर कैसे होता है ये आपको मैं नेक्स्ट डायग्राम में बताऊंगा, साइनेप्टिक क्लेफ्ट वाले डायग्राम में, जहाँ पे हम साइनैप्स के बारे में पढ़ेंगे। बट अभी के लिए आई होप बहुत ही ईजी वर्ड्स में, ईजी टू अंडरस्टैंड लैंग्वेज में मैंने आपको ये समझाया है। पूरा का पूरा खेल अगेन आपको बता रहा हूँ, सोडियम पोटेशियम पंप का है एंड सडन रिवर्सिबिलिटी, अचानक जो हमारा रिवर्स हो रहा है कंडक्शन, अचानक जो हमारा रिवर्स हो रहा है परमिएबिलिटी ऑफ सोडियम चैनल्स, उसका है। ठीक है, I hope you find the video helpful. I will see you guys in the next video.